हेलो दोस्तों, CORONA IAS यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप जो तस्वीर देख रहे हैं इस महान पुरुष की, ये हैं उत्तर Uttar Pradesh ke pahle mukhymantri पंडित Govind Ballabh Pant. हाँ, Govind Ballabh Pant, इसी के नाम पर एक सागर है, आप भी जानते हैं। तो पंडित Govind Ballabh Pant, और इसे भारत रत्न भी मिला था उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तावन में इसे भारत रत्न भी दिया गया था। तो समर्पित देशभक्त भारत रत्न पंडित Govind Ballabh Pant. और इनका जो जन्म हुआ था 10 सितंबर अठारह सौ सतासी, 10 सितंबर अठारह सौ सतासी को जन्म हुआ था और इनकी निधन यानी मृत्यु 7 मार्च 1961, 7 मार्च 1961 में निधन हो गया। तो इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे, पहले आप देख लीजिए। यही है Govind Ballabh Pant, Govind Ballabh Pant. देखिए ये बच्चे को कितने मानते थे, ये सब तस्वीर देखिए, प्राचीन तस्वीर देखिए आप Govind Ballabh Pant की, Govind Ballabh Pant. तो Govind Ballabh Pant तो Uttar Pradesh ke pahle mukhymantri the Govind Ballabh Pant. तो सोलह दस सितंबर अठारह सौ सतासी में भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे, भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे और भारत के चौथे गृह मंत्री भी रह चुके थे। भारत के चौथे गृह मंत्री Govind Ballabh Pant का जो जन्म हुआ था वो उत्तराखंड, उत्तराखंड अल, उत्तराखंड के अल्मोड़ा, अल्मोड़ा उत्तराखंड में हुआ था। 1914 में उन्होंने अंग्रेजी शासन के खिलाफ आंदोलन, आंदोलनों में हिस्सा लेना शुरू किया। 1921 में राजनीति में कदम रखा और 1930 में ये महात्मा गांधी के साथ दांडी मार्च में भाग लिए थे। 1950 से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक Uttar Pradesh ke pahle mukhymantri रहे। हिंदी को राजभाषा के रूप में प्रतिष्ठित कराने में इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। और उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। सात मार्च उन्नीस सौ इकसठ को इनका देहांत हो गया। देखिए, भारत रत्न मिला है Uttar Pradesh ke pahle mukhymantri, और किस दल से? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो Govind Ballabh Pant देख लिया आप, इनकी जो मृत्यु हुई तो वो दिल्ली में हुई थी, दिल्ली में। इसका एजुकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से भारत रत्न मिल चुका था। यही हैं Govind Ballabh Pant, Uttar Pradesh ke pahle mukhymantri और भारत के चौथे गृह मंत्री Govind Ballabh Pant.